Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
तो friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको tiktok से रिलेटेड Latest update देने वाला हूं। क्या इंडिया में tiktok पूरी तरह से बैन होगा या सिर्फ Play Store से हटाया जाएगा? इसी सवाल का जवाब आज की इस वीडियो में आपको मिलेगा। सो वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि इस तरह की और भी वीडियो आपको आसानी से मिल सके। तो चलिए आज की ये वीडियो फटाफट शुरू करते हैं। गाइस, जैसा कि आपको पता है tiktok India में बैन हो चुका है और tiktok के साथ 59 ऐप को भी बैन किया गया है। अब लोगों के मन में ये सवाल है कि क्या tiktok Play Store से हटेगा या फिर जिसके मोबाइल में है वो भी काम नहीं करेगा। तो मैं आपको बता दूं, Play Store से तो पाँच छः घंटे पहले ही हटा दिया गया है, मैंने चेक किया था, वो मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ आपके सामने। ये मैंने Play Store ओपन किया, यहाँ पर मैं tiktok सर्च करता हूँ। तो जैसे ही मैं tiktok सर्च करता हूँ, tiktok से रिलेटेड जो छोटे-छोटे एप्लीकेशन है वो आपको शो करेंगे, बट tiktok का जो अपना ओरिजिनल एप्लीकेशन है tiktok लाइट या फिर tiktok, वो आपको यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है। इसका मतलब Play Store से तो बहुत पहले ही इसे हटा दिया गया। अब बात कर लेते हैं कि जिसके मोबाइल में tiktok ऑलरेडी अवेलेबल है वो काम करेगा कि नहीं। तो मैं आपको लाइव डेमो करके दिखा देता हूँ कि काम कर रहा है कि नहीं। मैं भी कुछ देर तक यूज़ कर रहा था TikTok application, but suddenly error message आने लगा। वो एरर मैसेज क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैं अब सीधे ओपन करता हूँ अपना tiktok एप्लीकेशन। तो ये कुछ इस तरह का एरर मैसेज आपको फर्स्ट टाइम दिखाई देगा, User Notice. इसमें लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट की तरफ से नोटिस है और इसी वजह से हम tiktok के साथ साथ 59 ऐप ऐसे हैं जिसे ब्लॉक कर रहे हैं। तो ये मैसेज आपको बार बार शो नहीं करेगा। मैंने इसका स्क्रीनशॉट रखा था, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। गाइज़, ये मैंने स्क्रीनशॉट ले रखा था आपको दिखाने के लिए। जब भी आप अपना tiktok एप्लीकेशन ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का User Notice आपके सामने आएगा। Dear users, we are in the process of compiling with the government of India directive to block 59 apps, ensuring the privacy and security of all our user in the India remains our utmost priority. कुछ इस तरह का एरर मैसेज आपको हमेशा मिलेगा जब भी आप अपना tiktok एप्लीकेशन ओपन करोगे। गाइस, अब मैं आपको tiktok एप्लीकेशन ओपन करके दिखा देता हूं कि क्या एरर मैसेज आ रहा है। ये मैंने tiktok एप्लीकेशन ओपन किया। जैसे ही मैं tiktok एप्लीकेशन अब ओपन करता हूं तो ये इस तरह का एरर मैसेज आता है। उसके बाद ये एक नोटिस आती है, User Notice. तो कुछ इस तरह का एरर मैसेज आपको मिलता है। इसको ओके करके मैं इसको हटा देता हूँ। अब मैं बात करता हूँ tiktok एप्लीकेशन की। जैसे आप पहले ओपन करते थे तो यहाँ पर फॉलोइंग पेज या फिर फॉर यू पेज आता था जिसमें आपको सारी वीडियो दिखाई देती थी। अब यहाँ पर नो इंटरनेट कनेक्शन दिखाई देगा। ऑलमोस्ट सभी मोबाइल में ये एरर मैसेज आएगा, नो नेटवर्क कनेक्शन। इसको आप कितना भी रिफ्रेश कर लो कोई फ़ायदा नहीं है, सेम एरर मैसेज आएगा।
अब अगर मैं अपने अकाउंट पे जाता हूँ जहाँ पे हम लोग अपनी वीडियो देखते थे, ड्राफ्ट वीडियो या फिर जो हम लोग वीडियो अपलोड करते थे वो वीडियो देखते थे, तो उसमें कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। सिर्फ आपकी ड्राफ्ट वीडियो दिखाई देगी, आपने जो वीडियो को लाइक किया है वो नहीं शो होगा। अगर आपने किसी वीडियो को प्राइवेट किया है तो वो भी शो नहीं करेगा। अब ये टॉप में जो थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और tiktok के जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करके मैं प्रो अकाउंट पर क्लिक करता हूँ। फिर मैं अपने एनालिटिक्स में जाता हूँ, तो एनालिटिक्स में जाने के बाद भी आपको कुछ भी नहीं दिखाई देगा। ये time out, please try again, इस तरह का एरर मैसेज आएगा। कंटेंट में जाओ, फॉलोअर में जाओ, ओवरव्यू चेक करो, कुछ भी आपको दिखाई नहीं देगा। गाइस, जब भी आप अपना टिकटॉक एप्लीकेशन ओपन करोगे तो आप एक चीज़ नोटिस करना, अगर आपकी वीडियो किसी ने लाइक की होगी या फिर आपको किसी ने फॉलो किया होगा, वो उसका नोटिफिकेशन यहाँ इनबॉक्स के पास आपको हमेशा दिखाई देगा, जो आप अभी देख सकते हो थ्री लाइक मेरा शो कर रहा है। पर मैं इसको ओपन करूँगा तो ये मेरा शो नहीं होगा, किसने मेरी वीडियो लाइक की है वो मुझे दिखाई नहीं देगा, बिकॉज सब कुछ ब्लॉक कर दिया गया है। यहाँ पर टिकटॉक का जो सर्वर होता है उसे डिस्कनेक्ट कर दिया गया है, इसलिए आप इनबॉक्स में कुछ नहीं देख सकते, डिस्कवर में कुछ भी नहीं देख सकते। होम में आओगे तो आपको फॉलोइंग पेज पे कुछ नहीं दिखाई देगा। अगर आप सर्च के ऊपर भी क्लिक करोगे, जो डिस्कवर का ऑप्शन होता था जहाँ से हम लोग सर्च करते थे किसी का नाम, वहाँ पर भी आपको इस तरह से एरर मैसेज आएगा। अब अगर मैं इनबॉक्स पे क्लिक करता हूँ तो इनबॉक्स में भी आपको एरर मैसेज आएगा। आप इसको रिफ्रेश करो तो ऊपर में could not load try again later इस तरह का एरर मैसेज शो करेगा। आप होम पे वापस जाओ, कितना भी इसको रिफ़्रेश करो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब आपका ये एप्लीकेशन डमी हो चुका है। जिस तरह से डमी फ़ोन होता है सेम उसी तरह से ये एप्लीकेशन भी डमी हो चुका है। मतलब ये पूरी तरह से साफ़ हो गया है। Play store से पहले ही हटा दिया गया है, उसके बाद इसे आपके मोबाइल से भी हटा दिया गया है। इसके सर्वर को डिस्कनेक्ट कर दिया गया है। जो चाइना से सर्वर जुड़ा होता है वो कनेक्ट था इसलिए काम कर रहा था पाँच छः घंटे तक Play store से हटाने के बाद भी, बट अब ये अभी मैंने एक घंटे पहले तक देखा था काम कर रहा है, पर अब ये बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है। इसके सर्वर को डिस्कनेक्ट कर दिया गया है। फ्रेंड्स, ये थी टिकटॉक से रिलेटेड Latest update. अब आपका टिकटॉक बिल्कुल भी काम नहीं करेगा। अब ये कब सही होगा, कब वापस से काम करेगा, ये तो अब गवर्नमेंट को ही पता होगा। सो फ्रेंड्स, वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करके जाना ताकि इस तरह की और भी वीडियो आपको आसानी से मिल सके। तो thank you for watching this video.